प्रश्न दस, यदि px बराबर चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार हो तो शेषफल प्रमेय द्वारा शेषफल ज्ञात करें, जबकि px को निम्नलिखित से भाग दिया जाए। तो पहला में है x माइनस एक। तो प्रश्न दस का पहला अभी हल करेंगे। तो px को किससे भाग दिया जाना है? X माइनस एक से, x माइनस एक से भाग देना है, ठीक है। यानी px को x माइनस एक से भाग देना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, x माइनस एक का शून्य ज्ञात कर लेंगे। तो x माइनस एक का शून्य ज्ञात करने के लिए x माइनस एक बराबर शून्य लिख लेंगे। तो x माइनस एक बराबर जब शून्य लिख लिए हैं तो x बराबर कितना हो जाएगा, x बराबर हो जाएगा, अब बराबर के बायां तरफ एक जो है माइनस में है, बराबर के बायां तरफ एक क्या है, माइनस में है, तो एक को दायां तरफ लाएंगे तो प्लस में हो जाएगा, यानी x बराबर हो जाएगा एक। तो x माइनस एक बराबर शून्य, तो x बराबर कितना हो जाएगा, एक, ठीक है। यानी x माइनस एक का शून्य क्या हो गया, एक हो गया, क्योंकि x के जगह पे अगर एक रखेंगे तो एक माइनस एक क्या हो जाएगा, शून्य, ठीक है। तो x माइनस एक का शून्यक हो गया एक, यानी x बराबर आ गया एक। अब यहाँ पे लिखेंगे, अब अब px बराबर कितना दिया हुआ है, तो px बराबर दिया हुआ है चार एक्स क्यू, चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार। तो px बराबर कितना दिया हुआ है, चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार। पी एक्स बराबर चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार दिया हुआ है। तो x बराबर कितना लेके आ गए हैं, x बराबर एक आया है, तो x के जगह पे एक रखेंगे, तो लिखेंगे अतः p एक, तो p एक लिखेंगे, यानी x के जगह पे एक रखेंगे, तो पी एक्स है तो p एक लिख लेंगे, क्योंकि x बराबर एक आया है, तो x के जगह पे क्या लिख लेंगे, एक। तो p एक बराबर, अब जहां जहां पे x है वहां पे एक रखेंगे, क्योंकि x बराबर एक आया है। तो चार गुना चार एक्स क्यू है, यानी चार गुना एक का घात तीन माइनस तीन गुना एक्स स्क्वायर है यानी एक का घात दो प्लस दो गुना एक माइनस चार, इस तरह लिख लेंगे। तो चार एक्स क्यू है तो चार गुना एक का घात तीन माइनस तीन एक्स स्क्वायर है तो तीन गुना एक का घात दो प्लस दो एक्स यानी दो गुना एक, दो एक्स गुना में है, ठीक है, तीन एक्स स्क्वायर यहाँ भी गुना में है, तीन गुना एक्स स्क्वायर है तो तीन गुना एक का घात दो और चार एक्स क्यू यानी चार गुना एक्स क्यू तो चार गुना एक का घात तीन और अंत में क्या है माइनस चार, इस तरह लिख लेंगे। तो एक का घात तीन एक होगा यानी एक गुना एक गुना एक एक होगा तो चार गुना एक चार लिख लेंगे यहाँ पे माइनस, अब एक का घात दो एक होगा तो माइनस तीन गुना एक माइनस तीन प्लस दो गुना एक प्लस दो और माइनस चार, इस तरह लिख लेंगे इसको। अब यहाँ पे जो प्लस में है उसको जोड़ लेंगे तो चार और दो प्लस में है तो चार दो छः और जो माइनस में उसको भी जोड़ लेंगे तो माइनस तीन माइनस चार कितना हो गया माइनस तीन और माइनस चार हो गया माइनस सात, तो जो माइनस में है उसको भी जोड़ लेंगे तो चार तीन सात और दोनों माइनस में है तो माइनस का चिन्ह देंगे, यानी कितना आ गया छः माइनस सात आ गया। तो छः माइनस सात तो कौन बड़ा है सात बड़ा है तो सात में से छः घटा देंगे यानी एक आ जाएगा, और सात बड़ा है यहाँ पे छः से बड़ा है और बड़ा संख्या के साथ माइनस का चिन्ह है यानी यहाँ पे माइनस का चिन्ह देंगे तो शेषफल कितना आ गया माइनस एक, शेषफल कितना आ गया माइनस एक यानी इसका उत्तर तो लिख देंगे अतः शेषफल, शेषफल प्रमेय, शेषफल प्रमेय से शेषफल, शेषफल बराबर कितना हो गया माइनस एक, तो शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर कितना हो गया माइनस एक, इसका उत्तर। दूसरा, तो प्रश्न दस का दूसरा, दूसरा में कितना है एक्स प्लस एक से भाग देना है पी एक्स को, किससे भाग देना है तो एक्स प्लस एक से, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे एक्स प्लस एक, किससे भाग देना है एक्स प्लस एक से पी एक्स को भाग देना है। तो सबसे पहले एक्स प्लस एक का शून्य ज्ञात करेंगे, x प्लस एक का शून्यक ज्ञात करेंगे। तो शून्यक ज्ञात करने के लिए x प्लस एक बराबर शून्य लिख लेंगे। तो x प्लस एक बराबर शून्य आ गया, तो x बराबर कितना आ जाएगा, x प्लस एक बराबर शून्य है तो x बराबर, अब बराबर के बायां तरफ एक प्लस में है तो एक को दायां तरफ भेजेंगे तो माइनस एक हो जाएगा, यानी x बराबर आ जाएगा माइनस एक। x बराबर क्या आएगा, माइनस एक। तो x प्लस एक का शून्य क्या हो गया, माइनस एक। x प्लस एक का शून्य क्या हो गया, माइनस एक। तो x बराबर आ गया माइनस एक। अब लिखेंगे, अब पी एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, तो पी एक्स बराबर दिया हुआ है चार एक्स क्यू, चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार। पी एक्स बराबर चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार, ये दिया हुआ है। तो x बराबर कितना आया है, माइनस एक, यानी जहाँ जहाँ पे x है वहाँ पे क्या लिखेंगे, माइनस एक लिखेंगे। तो लिखेंगे अतः p x के जगह पे क्या लिखेंगे, माइनस एक, क्या लिखेंगे, माइनस एक। तो p माइनस एक बराबर क्या हो जाएगा, तो जहाँ पे x है वहाँ पे माइनस एक लिखेंगे, यानी चार गुना माइनस एक का घात तीन माइनस तीन गुना माइनस एक का घात दो प्लस दो गुना दो एक्स है, यानी दो गुना माइनस एक और फिर माइनस चार लिख लेंगे यहाँ पे इस तरह से। तो चार एक्स क्यू माइनस तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स माइनस चार, तो एक्स के जगह पे क्या लिख ले हैं, क्या लिखना है, माइनस एक, क्योंकि एक्स बराबर माइनस एक आया है। तो चार एक्स क्यू है, यानी चार गुना माइनस एक का घात तीन माइनस तीन गुना माइनस एक का घात दो प्लस दो एक्स, यानी प्लस दो गुना माइनस एक और माइनस चार, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे हो जाएगा बराबर, अब माइनस एक का घन, माइनस एक का घन क्या होगा, माइनस एक, तो माइनस एक पे विषम संख्या है घात में, तो माइनस एक पे जब विषम संख्या है तो माइनस एक हो जाएगा, यानी चार गुना माइनस एक लिख लेंगे। अब यहाँ पे माइनस तीन गुना, अब माइनस एक पे घात में सम संख्या है तो माइनस एक पे जब सम संख्या है तो माइनस एक गुना माइनस एक क्या हो जाएगा, एक, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्योंकि माइनस एक पे घात में सम संख्या है तो एक लिख लेंगे। अब यहाँ पे एक माइनस में है और दो प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस और दो गुना एक दो, यानी माइनस दो हो जाएगा।
और माइनस चार लिख लेंगे यहाँ पे इसको, ठीक है। तो माइनस चार इधर जगह नहीं था तो हम नीचे लिख दिए थे इसको, यहाँ पे देखिए माइनस चार है तो इसको हम यहाँ पे लिख लिए थे क्योंकि इधर जगह कम है, ठीक है। तो इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे हो जाएगा तो चार गुना माइनस एक क्या हो जाएगा, माइनस चार, चार गुना माइनस एक क्या हो जाएगा, माइनस चार, और माइनस तीन गुना एक क्या हो जाएगा, माइनस तीन। तो चार प्लस में है, एक माइनस में है, तो प्लस माइनस माइनस यानी माइनस चार, और तीन माइनस में है, एक प्लस में है, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, यानी माइनस चार माइनस तीन लिख लेंगे। फिर माइनस दो और माइनस चार, माइनस दो माइनस चार, इस तरह लिख लेंगे। अब यहाँ पे सब माइनस में है, देखिए तो कितना हो जाएगा, सबको जोड़ देंगे तो चार तीन सात, सात दो नौ, नौ चार तेरह, तो सब माइनस में है इसलिए माइनस का चिन्ह देंगे। तो शेषफल कितना आ गया, माइनस तेरह। तो लिखेंगे यहाँ पे अतः शेषफल प्रमेय से शेषफल बराबर कितना आ गया, माइनस तेरह, यानी इसका उत्तर हो गया माइनस तेरह। तो शेषफल कितना हो गया, माइनस तेरह। तो इस तरह प्रश्न दस हल करेंगे।